Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोक गीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आपको गर्भ में लड़का होने पर अगर आपको ये लक्षण दिखाई देते हैं, आप समझ सकते हैं कि आने वाली संतानिक पुत्र की प्राप्ति होगी, क्योंकि अक्सर ये लक्षण लड़का होने पर ही दिखाई देते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड में ऑल को प्रेस कर लें हमारी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। साथ ही दोस्तों, वीडियो पसंद आया करे तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें और कमेंट बॉक्स में अपना एक्सपीरियंस हमें ज़रूर दिया करें। दोस्तों, हमारा बेटा बेटी में भेदभाव करना नहीं है, ना ही इस चीज़ों को बढ़ावा देती हैं और माँ बाप के लिए दोनों ही संतान ज़रूरी होती हैं और दोनों ही बराबर होती हैं। तो इसलिए हमारी वीडियो को कभी भी उत्सुकता और जिज्ञासा के तौर पर ही देखें, गलत तरीके से हमारी वीडियो को बिल्कुल भी ना देखें। हम भेदभाव करना बिल्कुल नहीं सिखाते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड है कि वो आप किस तरीके से हमारी वीडियो को देख रहे हैं। तो आइए दोस्तों, जान लेते हैं सबसे पहले लक्षण के बारे में। देखो, काफ़ी सारे हार्मोन्स जो होते हैं, बदलाव होते रहे, अप डाउन होते रहते हैं काफ़ी सारे, तो अंदाज़ा लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन कुछ संकेत ऐसे होते हैं जिनसे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। जैसे दोस्तों, ये लक्षण, पहला जो लक्षण है, अगर आपको ध्यान से सुने, अगर आपको सेकंड मंथ से आपको यूरिन बहुत ज़्यादा नहीं आ रहा है, बहुत कम भी नहीं आ रहा है, नॉर्मल आपको आता है, जैसे आधे घंटे में आप दो बार जा रही हो, इस तरीके से आपको यूरिन आता है। इसके बाद आपको पाँचवें महीने से आपको हर पंद्रह मिनट में, हर बीस मिनट में आपको यूरिन आ रहा है। नौ महीने तक इसी तरीके से रहेगा। आठवें महीने से आपको हर पाँच मिनट में इस तरीके से लगेगा। ऐसे आपको आठवें महीने से तो सातवें महीने से इस तरीके से लगता है कि जैसे आप यूरिन करके आई हो वॉशरूम से, अभी लेटी हो और तुरंत आने लग जाएगा। इस तरीके से सातवें महीने से होता है। और इस तरीके से आपके साथ भी सिचुएशन हो रही है, आपके साथ भी ये लक्षण दिखाई दे रहा है, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। साथ ही दोस्तों, आपको सातवें महीने से आपकी वजाइना में खुजली भी देखने को बहुत ज़्यादा मिलती है, क्योंकि बार बार यूरिन करने से भी इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन हो जाता है। कई गर्भवती महिलाओं ने बताया कि इन्फेक्शन जैसा ही लगता है, लेकिन आप उस पर भी ध्यान दें। अगर आपके साथ भी है तो आप ज़रूर अपने डॉक्टर की सलाह लें और आप इसका ट्रीटमेंट ज़रूर करवाएं, क्योंकि खुजली होना बच्चे के लिए बहुत ही नुकसानदायक भी हो सकता है। तो दूसरे लक्षण की बात कर लेते हैं। दूसरा लक्षण है कि अगर आपके देखो बाल जो हैं आपके फोरहेड पे, माथे पर, मतलब आपके गालों पर बाल आते हैं, कईयों के बाल माथे पर आते हैं, लेकिन आपके रुएं से आते हैं, वाइट कलर के रुएं से आते हैं आपके, तो ऐसा माना जाता है कि ये लड़का होने का लक्षण होता है। जैसे आपकी ठोड़ी पर हो गए या आपके गालों पर हो गए या माथे पर हो गए, बाल अलग होते हैं, रुएं वाइट कलर के से अलग निकलते हैं। आपकी नाक पर हो गए, अपर लिप्स से बहुत ज़्यादा हो गए, लंबे लंबे से एकदम आ जाते हैं, तो ये लड़का होने का ही लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को कंसीव किया हुआ है। दोस्तों, अगर आपको सपने में बार बार गाजर नज़र आती है, सपने में बार बार आपको गाजर नज़र आती है और पपीता नज़र आता है, तो ऐसा माना जाता है कि दोनों पुरुष लिंग में होते हैं और ये लड़का होने का प्रतीक होता है। तो दोस्तों, आप सभी को राधे राधे।